Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter Semiconductor Electronics, Material, Devices and Circuits. So आज का जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है आपका PN junction. So हम लोग बात करेंगे PN junction. तो देखो सबसे पहले हम लोग PN junction के बारे में बात करेंगे और उसके पश्चात हम लोग बात करेंगे PN junction diode, ठीक है। So that is a very important topic है ये यहाँ पर। अब देखो आज के लेक्चर में फिर से बहुत सारी थियरी वाला पार्ट है, कॉन्सेप्चुअल थियरी है, ध्यान से सुनते चलना है। ध्यान से सुनते चलोगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। मैं कैसे बोलते जा रहा हूं, क्या, अ, अल्फाज का इस्तेमाल कर रहा हूं, इनका आप लोगों को ध्यान रखना है। ओके, तो भैया देखो सबसे पहली बात तो यह है कि जब PN junction diode बनता है, सॉरी PN junction की जब हम लोग बात करते हैं तो PN junction क्या है। देखो सबसे सिंपल एकदम आसान भाषा में यदि मैं बात करूं तो जब मैंने क्या किया, एक मेरे पास में पी टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल लिया, दूसरा एन टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल लिया, दोनों को मैंने क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया। अब ये जो ज्वाइन करना है तो ऐसे नहीं पी लिया एन लिया थूक लगाया और चिपका दिया, या फिर बोले बाजार गए पांच रुपए की फेविक्विक लेके आए और दोनों को चिपका दिया। It is not like that, ऐसा नहीं किया जाता है। इसके लिए एक सूटेबल मेथड होती है जिसको, जिसके बारे में हम लोगों को ज्यादा चर्चा नहीं करनी है, लेकिन हम लोग एक बेसिक आइडिया जरूर यहां पर लेते हुए चलेंगे। तो भैया देखो जब सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले जो सबसे फर्स्ट वेरी फर्स्ट स्टेप होता है वो लिया जाता है एक इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर स्लैब। एक सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोगों ने लिया एक इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का स्लैब लिया। इंट्रिंसिक है इसका मतलब ये प्योर है। अब इस प्योर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के बीच में हम लोग क्या करेंगे, अब भैया इसके अंदर में हम लोगों ने क्या करना है, now we will add trivalent impurity. Now trivalent impurities, trivalent impurities are added. अब मैंने ट्राइवेलेंट इंप्योरिटीज को यहां पर ऐड कर दिया, ट्राइवेलेंट इंप्योरिटीज को ऐड कर दिया तो देखो क्या होगा, ट्राइवेलेंट रिकॉल कीजिए, ट्राइवेलेंट याद करवाया था, एल्यूमिनियम प्लस थ्री बराबर है एल्यूमिनियम प्लस थ्री, मतलब ये क्या बनाएगा, इट विल फॉर्म, ये क्या बना देगा, it will form a P type semiconductor. ये क्या बनाएगा, तो ये बनाएगा आपके पास में पी टाइप सेमीकंडक्टर बन जाएगा। सो हम लोग ऐसे भी बोलते हैं take a P type substrate. तो क्या करते हैं कई बार है ना हम लोग इन दोनों स्टेप्स को अवॉइड कर देते हैं और हम लोग सीधा स्टार्ट करते हैं take a पी टाइप सबस्ट्रेट ऐसा भी लिखा हुआ रहता है। पी टाइप सबस्ट्रेट ले लिया मतलब हम लोगों ने क्या किया, एक पी टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल ले लिया, और अब मटेरियल ले लिया है मतलब हम लोग क्या करेंगे, उसकी वेफर्स जनरेट करेंगे और उनके बारे में हम लोगों को बात करनी है। अब इसके बाद में क्या होगा, देखो अब यहां से लेकर के यहां तक तो हम लोग पहुंच गए। अब इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, नाउ, नाउ इसके बाद में हम लोगों को क्या करना है, एन टाइप और चाहिए। सो नाउ पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज। अब इसके बाद में हम लोगों ने क्या किया, इसमें pentavalent impurities are also added, are also added to this P type semiconductor, P type semiconductor जो आपके पास में P टाइप सेमीकंडक्टर आया है, इसके अंदर में अब हम लोगों ने क्या किया, पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज को भी ऐड कर दिया। अब जैसे ही मैंने P टाइप सेमीकंडक्टर के अंदर में N type silicon, N sorry pentavalent impurities को ऐड किया, तो इसके फलस्वरूप क्या होगा, a part of this, a part of this का मतलब क्या है, यहां पर ये P टाइप वाला जो सेमीकंडक्टर मटेरियल है उसकी बात चल रही है, part of this will be converted to, will be converted to N type semiconductor, ठीक है, N टाइप सेमीकंडक्टर में ये क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। कौन, तो अब इसका मतलब क्या हो गया, देखो जो एक सबस्ट्रेट था मेरे पास में उसके अंदर में हम लोगों ने क्या किया, ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी ऐड करी। ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी ऐड करने से क्या हो गया, वो पी टाइप सेमीकंडक्टर बन गया। अब ये पी टाइप सेमीकंडक्टर की जो वेफर है उसके अंदर में हम लोग क्या करते हैं, पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज को फिर से ऐड करते हैं और उसका कुछ पार्ट जो है वो क्या बन जाता है, एक साइड से हम लोगों ने पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज ऐड करना चालू कर दिया तो वो साइड से क्या बन जाएगा, एन टाइप सेमीकंडक्टर बन जाएगा। सो ओवरऑल कहानी क्या हो जाएगी कि भैया एक कॉम्बिनेशन बनेगा और वो जो कॉम्बिनेशन रहेगा वो कहलाएगा आपका PN junction. तो मैं बोलूंगा भैया लास्ट में यहां पर क्या हो गया, now a PN junction is form, now a PN junction is form. तो आपके पास में PN junction बन चुका है। कैसे बनाया, इसको आसान भाषा में कैसे याद रखना है, आसान भाषा में ये कि भैया हम लोगों ने एक पी टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल लिया, एक एन टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल लिया और उनको सूटेबली क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया। अब कैसे ज्वाइन किया, क्या किया, ये इसके डिटेल में हम लोगों को बिल्कुल नहीं जाना होता है। बस कुल मिला के कहानी ये कि PN junction अब हमारे पास में तैयार है। कैसे तैयार है, तो हम लोग बोलेंगे कि भैया हमारे पास में यहां से क्या हुआ, एक पी टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल आया और यहां से एक एन टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल आया, दोनों को आपस में मैंने जोड़ दिया। सो जहां पर ये जुड़ रहे हैं इस जगह पर आपके पास में PN junction क्या हो रहा है, फॉर्म हो रहा है। जंक्शन का मतलब संधि, बराबर है, जहां पर जॉइंट लग रहा है। तो पी और एन का यहां पर हम लोगों ने क्या कर दिया, जॉइंट कर दिया। अब हम लोग थो-, थोड़ी सी कहानी के अंदर में और घुसते हैं, और घुसने के पश्चात हम लोगों को क्या पता लगता है कि भैया जब पी टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल होता है, इसके अंदर जो होल्स होते हैं वो आपके मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं। होते हैं कि नहीं होते बताओ? पी के अंदर में होल्स जो हैं वो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं। और जब ये होल बन रहा होता है, जब ये होल बन रहा होता है तो ये पीछे क्या छोड़ के जाता है, ये पीछे छोड़ता है नेगेटिव इमोबाइल आयन छोड़ता है। पीछे क्या छोड़ता है, एक नेगेटिव इमोबाइल आयन यहां पर ये पीछे छोड़ता है। वैसे ही सिमिलर वे में यदि मैं बात करता हूं यहां पर, तो सिमिलर वे में क्या होगा, यदि मेरे पास में जो एन टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल है इसके अंदर में क्या होगा कि जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये आपके क्या बन जाएंगे, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स बन जाएंगे। ये क्या बन जाएंगे, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स बन जाएंगे। अब जब ये मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स बन जाएंगे तो क्या पीछे छोड़ेंगे, they will leave behind a positive immobile ion. पीछे क्या छोड़ के जाएंगे, ये पीछे छोड़ के जाएंगे पॉजिटिव इमोबाइल आयन। देखो इसको, ये जो इमोबाइल आयन है, ये इसका कॉन्सेप्ट क्या है, इसका कॉन्सेप्ट ये है कि ये सिंपल सी बात ये है कि जब वहां से फ्री इलेक्ट्रॉन निकल रहा है या वहां से होल आगे चल के ट्रैवलिंग कर रहा है, तो पीछे जो एटम है आपका, जो एक्चुअल एटम है, वो आजू बाजू में कोवैलेंट बॉन्ड से क्या है, बंधा हुआ है, और इन कोवैलेंट बॉन्ड से बंधे हुए होने के कारण वो निकल के नहीं जा पा रहा है। एक सिंपल एग्जांपल की यदि मैं बात करूं, मान के चलो क्या हुआ कि थोड़ी सी मिट्टी आपके ऊपर गिर गई, या फिर आप रास्ते से जा रहे थे, चिड़िया का पंख आपके ऊपर में गिर गया, और अब वो आपसे थोड़ी देर के लिए तो बंधा हुआ है, वो तो एक्सटर्नल चीज है कि नहीं, बराबर है। अब हवा तेज चलेगी तो क्या हो जाएगा, और, अ, एक सेकंड, एक कुछ और इसमें ऐड करना रह गया। मान के चलो कि भैया आपके ऊपर वो चिड़िया का पंख गिरा था और आप लोगों को क्या कर दिया, रस्सी से चारों तरफ से बांध दिया, चार तरफ से चार रस्सियों से बांध दिया। अब तेज हवा चली, तेज हवा चली तो क्या होगा, वो पंख तो उड़ जाएगा, लेकिन क्या आप उड़ जाओगे? आप तो बंधे हुए हो, यस और नो। तो बिल्कुल सेम कहानी यहां पर भी हो रही है, ये कहानी यहां पर हो गई। अब जब ये कहानी यहां पर हुई तो इसके आगे की कहानी को हम लोग जरा और समझते हैं। देखो ध्यान रखना, मैं एक एक पॉइंट को समझाते हुए चल रहा हूं, धीरे धीरे चल रहा हूं। कारण यही है, थियोरेटिकल पोर्शन है, लेकिन आपके दिमाग में पूरा फिट बैठना चाहिए। तो भैया इस कहानी को फिटम फिट बिठाने के लिए हमने क्या देखा कि पी के अंदर में होल्स हैं और एन के अंदर में फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो बात समझिए, ये आपका मैंने फिर से बना दिया। देखो ये डायग्राम दस बार बनाऊंगा मैं कम से कम। तो ये मान के चलो ये छोटे छोटे से छोटे छोटे से मैंने यहां पर क्या कर दिया, होल्स बना दिए भैया, होल्स मेजोरिटी चार्ज कैरियर से मैंने ये बना दिए, और यहां पर मैंने सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स बना दिए। देखो इलेक्ट्रॉन्स बनाने का तरीका और होल्स बनाने का तरीका देख लीजिए। आपको बुक्स के अंदर में कलर बुक कलर में डायग्राम नहीं भी मिले तो आपको ये चीजें जरूर समझ में आनी चाहिए। होल मतलब गोला है और इलेक्ट्रॉन मतलब क्या है, डॉट से बनाया है। अब यहां पर अब क्या होगा भैया, तो अब यहां पर होगा क्या, देखो ये पॉजिटिव वाला है, ये क्या है, पॉजिटिव है, और ये क्या है, तो भैया ये नेगेटिव है। अब हम लोग जानते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में क्या होगा, यहां पर होगा अट्रैक्शन। क्या होगा, अट्रैक्शन होगा। होगा या नहीं होगा अट्रैक्शन? कॉमन सेंस से बता दो, कॉमन कॉमन चीजों की मैं यहां पर बात कर रहा हूं, तो होगा। अब जब ये अट्रैक्शन होगा तो इस अट्रैक्शन के फलस्वरूप मैं बोल सकता हूं कि भैया because of this attraction, because of this attraction, actual में तो ऐसे नहीं लिखा रहेगा, आपको बुक में लिखा रहेगा कुछ इस प्रकार से, due to potential gradient. Actual में क्या लिखा रहेगा, ड्यू टू पोटेंशियल ग्रेडियंट। मैं आसान भाषा में समझाने के लिए मैं टेक्निकल वर्ड को साथ में लिखते चल रहा हूं भले ही, लेकिन आप आसान भाषा से समझिए पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या है। तो भैया देखो एक सिंपल सी कहानी में यहां पर छोटी सी पॉइंट को और मैं यहीं पर लगे हाथों बता देता हूं, वो ये है कि यदि कहीं पर चार्ज Q है तो इसके कारण एक पोटेंशियल डेवलप होता है जिसकी वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught Q by R. यदि एक पॉइंट चार्ज है, एक अकेला चार्ज है, तो इसके कारण आर डिस्टेंस पर एक पोटेंशियल डेवलप होता है, और वो जो पोटेंशियल होता है तो वो क्या कर सकता है, वो फोर्स लगा सकता है, उसका एक फील्ड क्रिएट होता है। उसका क्या क्रिएट होता है, फील्ड क्रिएट होता है, जिसकी वैल्यू यदि मैं यहां पर लिखना चाहूं साथ में लिख देता हूं, E बराबर one upon four pi epsilon naught Q upon R square होती है। ये अकेले पॉइंट चार्ज की क्या बोल रहा हूं मैं, इलेक्ट्रिक फील्ड बोल रहा हूं। मतलब एक चार्ज है तो जैसे आप सिंपल सी बात करो, आपने कहीं पे मैग्नेट रखी है तो मैग्नेट अपने आजू बाजू में एक रीजन क्रिएट कर ली थी जहां पर यदि कोई दूसरे मैग्नेटिक मटेरियल को लाया जाता है तो उस पर क्या लगता है, फोर्स लगता है, और वो उसकी तरफ खींची चली आती है, बराबर है। मैग्नेट में सिर्फ और सिर्फ आपको अट्रैक्शन देखने को मिला, बराबर है। लेकिन यदि वही मैग्नेट के नॉर्थ पोल और साउथ पोल है तो नॉर्थ के पास में दूसरी नॉर्थ पोल से लेके आओगे मैग्नेट तो क्या होगा, वो रिपल्शन होगा। तो ऐसे ही चार्जेस में भी क्या होता है, यदि एक सिंगल चार्ज कहीं रखा हुआ है तो उसके आजू बाजू में एक फील्ड तैयार होता है, जैसे मैग्नेट में हो रहा था वैसी। जैसे हम लोग समझे ऑरा, आपने सुना होगा, एक वर्ड सुना होगा ऑरा, मतलब आप कहीं खड़े हो तो आपका भी एक ऑरा बनता है, किसी का अच्छा होता है, किसी का बुरा होता है, किसी का स्ट्रांग होता है, किसी का वीक होता है, वॉट एवर इट बी। तो वो हम लोग क्या बोलते हैं, स्पिरिचुअल बातों को यहां पर नहीं लेते हैं, लेकिन ऐसा सुना तो होगा जरूर आप लोगों ने, उसको भूल जाते हैं। हम लोग यहां पर बोलते हैं एक चार्ज है तो उसके आजू बाजू में क्या होता है, एक फील्ड तैयार हो जाता है, ठीक है। जब फील्ड तैयार हो जाता है तो उसे बोलते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। और इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर में यदि किसी दूसरे चार्ज को लेके आते तो कुछ ना कुछ वर्क करना पड़ेगा, बराबर है। या तो वो अट्रैक्ट हो जाए तो काम करने की जरूरत नहीं, वो तो खिंचा ही चला जा रहा है, और यदि वो रिपेल कर रहा है तो उसके अगेंस्ट आपको कुछ ना कुछ काम करना पड़ा। तो ये जो वर्क कितना कर, करना पड़ रहा है यूनिट चार्ज को लाने के लिए, तो वो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल से डिनोट किया जाता है। और अब यहां पर क्या हो रहा है कि भैया इधर में पॉजिटिव चार्ज है, इधर में नेगेटिव चार्जेज है। भैया होल्स का मतलब पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन का मतलब नेगेटिव चार्ज, तो इनका खुद का एक कुछ पोटेंशियल होगा, इनका एक पोटेंशियल होगा। अब नेगेटिव वाले का पोटेंशियल नेगेटिव होगा क्योंकि माइनस क्यू लिखना पड़ेगा, और पॉजिटिव वाले का पोटेंशियल पॉजिटिव होगा, तो उन दोनों के बीच में क्या होगा, डिफरेंस होगा। उन दोनों के बीच में क्या होगा, डिफरेंस होगा। किसका डिफरेंस होगा, पोटेंशियल का। किसका डिफरेंस होगा, पोटेंशियल का। तो इसे बोला जाता है पोटेंशियल ग्रेडियंट। उसे क्या बोला जाता है, पोटेंशियल ग्रेडियंट। अब कई बच्चों के मन में सवाल आया होगा, सर इसे तो पोटेंशियल डिफरेंस बोलना चाहिए ना, तो मैंने बोला सही बात है, पोटेंशियल डिफरेंस ही बोलना चाहिए, लेकिन क्या है ना, पोटेंशियल डिफरेंस और पोटेंशियल ग्रेडियंट में थोड़ा सा क्या है कि जब हम लोग किसी लेंथ के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस की बात करते हैं तो उसे बोला जाता है पोटेंशियल ग्रेडियंट। ध्यान से सुनो, मैंने क्या बोला कि जब किसी एक लेंथ के अक्रॉस, भैया जब ये डायोड आप बना रहे, सॉरी ये जब पी टाइप सबस्ट्रेट लिया, एन टाइप सबस्ट्रेट लिया है, तो ये कुछ ना कुछ लेंथ है, बराबर है। तो यहाँ का पूरा पोटेंशियल हम लोग एक पॉइंट पे मान लें, यहाँ का कुछ एक पॉइंट पे मान लें, तो इन दोनों के बीच में जो लेंथ है, मतलब कंटिन्यूअसली, ऐसा तो नहीं है भैया पोटेंशियल सब जगह सेम होगा, इट विल कंटिन्यूअसली या ग्रेजुअली क्या होगा, डिक्रीज होगा over a length. This potential will decrease over a length, इसे हम लोग पोटेंशियल ग्रेडियंट बोलेंगे। चलो मैं थोड़ा सा और आगे आपको इस कहानी में लेके चलता हूं। देखो साथ साथ में नोट डाउन करना है तो नोट डाउन करिए, समझना है समझिए, क्योंकि थियरी में आपको सब कुछ बुकलेट के अंदर में लिखा हुआ जरूर मिलेगा, लेकिन पॉइंट्स को समझना भी जरूरी है। अब मैं एक सिंपल सी बात करता हूं, जैसे ये मान के चलो एक ग्राउंड था और यहां पर एक पहाड़ ऐसा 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 पहाड़ है। अब मैंने क्या किया, एक बकेट ली और फुल ऑफ बकेट है, इसके अंदर में पानी भरा हुआ है। मान के चलो मैंने इस पानी को यहां पर उंडेल दिया, ठीक है, पानी को यहां पर उंडेल दिया तो क्या होगा, पानी को यहां पर उंडेल दिया तो ये पानी इसी के अक्रॉस यहां पर ऐसे फ्लो करने पड़े, फ्लो करने लगेगा। अब एक बात बताओ, कॉमन सेंस वाली मैं बात कर रहा हूं, यहां पर आप बोलोगे height is more, height is more, height क्या है, मोर है, मोरे है ना, हाइट इज मोरे, हाइट ज्यादा है। और यहां पर मैं बात करूंगा हाइट इज है ही नहीं, ना के बराबर है, या मैं बोलूं लो है, ठीक है, थोड़ा सा कम है। तो पानी ज्यादा हाइट से कम हाइट की तरफ जाता है, ये कॉमन सेंस वाली बात आप लोग जानते हैं, घर में भी आप प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं। सीढ़ी, सीढ़ियों के ऊपर फर्स्ट सीढ़ी पे एक बाल्टी भर के उंडेल दीजिए, वो नीचे तक चला जाता है, चला जाता है, नहीं चला जाता है, बिल्कुल वही वाली बात है। तो इसका सर यहां पर क्या मतलब है, तो मैं बोल रहा हूं कि भैया अब देखो यहां पर ये चीज कहां पर रिलेट कर रही है, यहां पर रिलेट कर रही है। कैसे, ये जो पॉजिटिव वाले हैं और ये जो नेगेटिव वाले हैं, तो इनका पोटेंशियल नेगेटिव है, इनका पोटेंशियल पॉजिटिव है, मतलब यहां पर क्या है, एक पोटेंशियल ग्रेडियंट है, बराबर है। अब ये पोटेंशियल ग्रेडियंट के कारण क्या होता है कि भैया देखो ये जो होल्स हैं, यहां पर होल्स ज्यादा हैं, होल्स आर मोर, और यहां पर क्या है, इलेक्ट्रॉन्स आर मोर। तो भैया जहां पर जिस चीज की कमी होती है उस चीज की उसको क्या करनी होती है, सप्लाई। मतलब यहां पर पानी देखो किधर गया, यहां पर आप, अबे सॉरी उल्टा साइड चला गया, यहां पर आपने पानी भर के डाल दिया तो ये जहां पानी नहीं है उस साइड में वो निकलने लग गया। अब कई लोग बोलेंगे सर इसके ऊपर भी तो हो सकता है, तो भैया ऐसा नहीं होता है, ने-, नेचुरल किधर हो रहा है, ऊपर जाना है तो आपको फोर्स लगाना पड़ेगा। सिंपल सी बात बताऊं, धरती हर, हर चीज को नीचे खींच रही है, आपने यहां पर एक बॉल रखी उसको ऊपर फेंकना है तो आपको ताकत लगानी पड़ेगी, लेकिन छोड़ दोगे तो अपने आप नीचे जाएगी, ऐसे थोड़ी कि हवा में रुक जाती है, नहीं होता है ना, बराबर है। वही वाली बात यहां पर भी हो रही है। सो, यहां पर होल्स की कमी है, यहां पर इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, और इस पोटेंशियल ग्रेडियंट जो यहां पर डेवलप हुआ है उसके कारण क्या होता है, इसके कारण होता यह है कि होल्स स्टार्ट्स डिफ्यूजिंग, वर्ड ध्यान रखना, holes starts diffusing towards N side, towards N side and electrons starts diffusing. Electrons क्या करते हैं, सोचो कॉमन सेंस से, electron start diffusing towards P side, इलेक्ट्रॉनों ने पी साइड में डिफ्यूज होना स्टार्ट कर दिया। कहानी को देखो एक एक पॉइंट टू पॉइंट समझा रहा हूं मैं यहां पर, कोशिश मेरी वही है। ओके, जब ये होल्स इधर में डिफ्यूज होने लग गए, इलेक्ट्रॉन पी साइड में डिफ्यूज होने लग गए, तो अब देखो हम लोग जानते हैं करंट क्या होता है। What do you mean by current? Current का मतलब है rate of flow of charge, rate of flow of charge बराबर है। तो हम लोग इसमें से क्या करते हैं, इस रेट वर्ड को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं और इस फ्लो ऑफ चार्ज पर कंसंट्रेशन करते हैं। इस फ्लो ऑफ चार्ज पर कंसंट्रेशन करते हैं। यहां पर कंसंट्रेशन कीजिए आप लोग अपना, कंसंट्रेशन का मतलब है यहां पर ध्यान दीजिए। तो इसका मतलब क्या हुआ कि भैया charges are flowing, charges are flowing, कहां से कहां फ्लो कर रहे हैं, तो भैया यहां पर होल्स जो हैं ये फ्लो कर रहे हैं पी से एन की तरफ, एंड इलेक्ट्रॉन जो फ्लो कर रहे हैं वो कर रहे हैं एन से पी के तरफ, बराबर है। अच्छा, होल भी एक तरह का चार्ज है और इलेक्ट्रॉन भी एक तरह का चार्ज है, तो भैया इनके कारण जो होल्स के कारण आ रहा है ये क्या हो रहा है, तो डिफ्यूजन के कारण आ रहा है, ये इलेक्ट्रॉन्स डिफ्यूजन के कारण आ रहा है। तो मैं इसे नाम दे देता हूं होल डिफ्यूजन करंट। एक्चुअली तो होल डिफ्यूजन करंट और इलेक्ट्रॉन डिफ्यूजन करंट नहीं बोलना चाहिए, diffusion current arrived due to holes, और यहां पर लिखूंगा मैं डिफ्यूजन करंट, कौन सा current, diffusion current due to electrons. मतलब ओवरऑल कहानी ये हो रही है भैया कि यहां पर आपके पास में करंट फ्लो होने लग गया है। अब सोचो, अब फिर से कहानी में थोड़ा सा, थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं, सोचते हैं। अब किस प्रकार से सोचते हैं, जब सोचिए आपका जो इलेक्ट्रॉन है बाहर निकला, कहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा है, एन साइड से। सो जब एक इलेक्ट्रॉन ने लीव्स, जब आपके इलेक्ट्रॉन ने लीव्स एन एटम, एक एटम को पीछे छोड़ा, भैया इलेक्ट्रॉन जब बाहर निकलेगा तो वहां से क्या निकलेगा, वो पीछे उसको छोड़ जाएगा। सो, लीव्स एन एटम आयोनाइज्ड, उसे क्या कर जाएगा, आयोनाइज कर जाएगा। क्योंकि हम लोग जानते हैं ये वाली बात, कौन सी वाली बात जानते हैं कि जब आपके पास में इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है तो पीछे चार्ज छूटता है। अच्छा, ये जो चार्ज होगा वो कैसा चार्ज होगा, this charge will be positive. मतलब यह है कि जब इलेक्ट्रॉन निकला है तो पीछे जो एटम्स हैं वो क्या हो गए। अच्छा, ये आपको समझ में नहीं आया होगा ना मैंने क्या लिखा है, मैं इसको वापस लिख देता हूं भैया। तो ये बोलेंगे हम लोग आयोनाइज। अच्छा, ये कैसा आयोनाइज हुआ है, सो भैया पॉजिटिवली आयोनाइज हो गया, पॉजिटिवली आयोनाइज्ड हो गया। क्या ये वाली बात सही है, पॉजिटिवली आयोनाइज हुआ। अच्छा, दूसरी बात ये है यहां पर कि इट इज इमोबाइल ऑल्सो। क्यों इमोबाइल है, क्योंकि ये बंधा हुआ है। यस और नो, मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। नाउ सेम रिपीटिशन, सेम चीज रिपीट होगी किसके लिए, फॉर होल्स, फॉर होल्स। तो होल्स के केस में सेम चीज रिपीट होगी, मतलब क्या, जब होल पी साइड से एन साइड में क्या होंगे, डिफ्यूज होंगे, तो वो पीछे अपने पीछे क्या छोड़ के जाएंगे, एक क्या छोड़ के जाएंगे, नेगेटिवली आयोनाइज्ड, नेगेटिवली आयोनाइज्ड एटम छोड़ के जाएंगे, जो कि क्या होगा, which will, which will be immobile. जो क्या होगा बेटा, जो क्या होगा, जो कि इमोबाइल होगा, वो चल नहीं पाएगा। अच्छा, ये क्यों नहीं चल पा रहा है, क्या वजह है इसकी, तो भैया एटम जो है वो आजू बाजू में क्या है, बॉन्ड से बंधा हुआ है। मैंने बोला सही बात है सर जी, यहां तक की कहानी समझ में आ। देखो एक बात ध्यान रखना, कहीं पर भी आपका ब्रेक लगा आपको वापस से पूरा सुनना पड़ेगा, और यदि मैं कहीं पर ब्रेक लेता हूं तो फिर मुझे भी वापस पूरा बताना पड़ेगा, इसलिए मैं बिना ब्रेक लिए कंटिन्यूअस चल रहा हूं। स्पीड हो सकता है थोड़ी कम हो या ज्यादा हो, आवाज हो सकता है थोड़ी कम हो या ज्यादा हो, लेकिन आपको पूरा फोकस करना है यहां पर। अच्छा भैया, आप देखो इसको हम लोगों जरा देखते हैं भाई क्या कहानी हो रही है। अब ये कहानी जब हो रही है तो हम लोगों ने क्या किया, इसको डायग्रामेटिकली जरा समझने की कोशिश की।
इस डायग्रामेटिकली सिस्टम के अंदर में मैंने यहाँ पर ऐसे टुकड़ा मार दिया, ये टुकड़ा मारा है, ये किसका टुकड़ा है सोचो बोलो। तो इससे मुझे एक बात पता लगेगी कि इसके ये साइड में पी लगाया है, ये साइड में एन लगाया। कई लोग सोच रहे होंगे सर एन पी लिख दो, नहीं भैया वो स्टैंडर्ड मेथड है, स्टैंडर्ड है, पी एन ही लिखना है आपको। ओके, PN junction diode है जब क्लियरली बोला है। अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है कि इसका मतलब ये है, यहाँ पर ध्यान से देखो, इलेक्ट्रॉन ने जब पीछे छोड़ा तो पॉजिटिवली, अ, आयोनाइज इमोबाइल आयंस बने हैं, इसका मतलब यहाँ पर ये हो गए वो नेगेटिव इमोबाइल आयंस। ध्यान रखना क्योंकि है ना कई बच्चों के मन में डाउट आता है कि सर ओ सॉरी पॉजिटिव पॉजिटिव, ओहो सॉरी मैं ही गलती कर बैठा क्या, ओके कोई बात नहीं, पॉजिटिवली इमोबाइल आयन, ये पॉजिटिवली इमोबाइल आयन। तो कई बच्चों के मन में डाउट क्या आता है, सर जी ये एन साइड में आप पॉजिटिव क्यों रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो कारण समझ में आया। बहुत सारे स्टूडेंट्स की परेशानी है ये, ऐसा नहीं है कि आप में से कोई एक दो अकेले होंगे, नहीं, बहुत सारे स्टूडेंट्स को समस्या होती है कि सर ये पता नहीं क्या डायग्राम बना देते हैं, जब पी साइड है तो उसमें पॉजिटिव होना चाहिए, जो एन साइड है उसमें नेगेटिव होना चाहिए, ये उल्टा बना दिया है, शायद आपने डायग्राम गलत बना दिया है, आप भूल गए हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है, कॉन्सेप्ट प्रॉपर बराबर है, मस्तिष्क में सुरक्षित है। मैंने बोला ठीक है, लेकिन यहाँ पर एक बात तो आप ब-, ब-, करना ही भूल गए, वो क्या कि भैया ये नेगेटिव इमोबाइल आयंस है, यहाँ से ये होल्स बाहर जाने वाले हैं, तो ये मैंने होल्स बना दिए, ठीक है। तो डायग्राम के अंदर मैं चीजों को मैं लिख भी दूँगा, टेंशन नहीं है। ये क्या है, ये लाल गोले हैं होल्स। अच्छा, ऐसे ही यहाँ पर ये क्या है, ये हैं इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, ये क्या है, इलेक्ट्रॉन्स हैं। ध्यान से समझते चलिए बेटा, ध्यान से समझते चलिए। मैं चाहता तो मैं सीधा डायग्राम आपको नोट से दिखा सकता था, लेकिन मैं बनाते हुए चल रहा हूँ जिससे आपको परेशानी ना हो। अब यहाँ पर ये बात बताइए, ये क्या है, ये है आपका नेगेटिव इमोबाइल आयन। ये क्या है, नेगेटिव इमोबाइल आयन है। ये क्या है, positive immobile, positive immobile ion है। ये क्या है, ये आपका होल है, और ये क्या है, ये आपका फ्री इलेक्ट्रॉन है। अब सोचो ये कहानी यहाँ तक पहुँच गई है, हमारी जंक्शन तक पहुँचा दिया। अब जंक्शन पे क्या होगा, पॉजिटिव नेगेटिव वाले अट्रैक्ट करेंगे एक दूसरे को, बिल्कुल करेंगे, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना ये जो बड़े वाले जो गोले हैं जिनमें माइनस और प्लस लिखा है, they are bonded with the neighbouring atom, they are bonded with the neighbouring atom, मतलब पड़ोसियों ने उन्हें बाँध रखा है, वो मूव नहीं कर सकते। लेकिन जो ऊपर जो गोले लग रहे हैं, जो डॉट लग रहे हैं, they are free to move, वो चल सकते हैं। अब क्या होगा भैया, ये होल यहाँ से चला, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से चला, दोनों का क्या होगा, रिकॉम्बिनेशन। दोनों का क्या होगा यहाँ पर, रिकॉम्बिनेशन। सो हम लोग लिखेंगे भैया ये कहानी हो गई। Now at junction, Now at junction recombination will occur, recombination will occur. जब ये रिकॉम्बिनेशन होगा तो देखो ये होल आया, ये इलेक्ट्रॉन आया, इस पर पॉजिटिव चार्ज है, इस पर नेगेटिव चार्ज है, ये आपस में एक दूसरे के चार्ज को मार देंगे और क्या बन जाएंगे, न्यूट्रल बन जाएंगे। बन जाएंगे कि नहीं बन जाएंगे? तो मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। तो इसका जो अगला डायग्राम मुझे बनाना है उसमें क्या करना है कि भैया इसको, अरे सॉरी, इसको, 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 ये मैंने यहां पर उड़ाना चालू कर दिया। अब जब ये कहानी साइमल्टेनियसली चल रही है तो ये कहानी कहां पर हो रही है? ये कहानी हो रही है जंक्शन पर। ये कहानी क्या हो रही है? जंक्शन पर, जहां पर होल्स और इलेक्ट्रॉनों ने एक दूसरे को मारपीट किया, पूरी मारकाट मची और एक दूसरे का अस्तित्व खत्म कर दिया। लेकिन जो पीछे जो बॉन्डेड वाले बचे हैं वो अभी भी एज इट इज हैं। अब इसके कारण क्या होता है, जो चलने वाले जो चार्ज कैरियर्स थे उनका अस्तित्व यहां पर खत्म हो गया, तो इसके कारण यहां पर एक रीजन डेवलप होता है। यहां पर क्या होता है, एक रीजन डेवलप होता है और हम लोग क्या बोलते हैं, this region is depleted of charge carriers. यहां पर चार्ज कैरियर्स की कमी है। ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, this region is depleted of charge carriers, मतलब यहां से सारे चार्ज कैरियर्स क्या हो गए, जा चुके हैं। यहां से सारे चार्ज कैरियर्स क्या हो चुके हैं, जा चुके हैं। मतलब ये एक ऐसा रीजन बन गया है जहां पर चार्जेस अवेलेबल नहीं है। कौन से वाले? फ्री वाले, जो मूव कर सकते थे। तो इसको हम लोग बोलते हैं डिप्लीशन लेयर। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, डिप्लीशन लेयर। अब इस डिप्लीशन लेयर के अंदर में यदि मैं थोड़ा सा ध्यान दूं तो देखो, भले ही वो चलने वाले चार्जेस खत्म हो गए हैं, लेकिन अभी भी ये पॉजिटिव इमोबाइल आयंस और ये नेगेटिव इमोबाइल आयंस तो अभी भी यहां पर अपना अस्तित्व जमाए बैठे हैं, है कि नहीं? मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। अब मैं यहां पर एक छोटा सा पॉइंट आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर से निकाल के लाना चाहूंगा, वो ये है, बस आपको थोड़ा सा सुनना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। वो ये है कि भैया देखो, यहां पर पॉजिटिव चार्जेस हो गए अभी और यहां पर नेगेटिव चार्जेस हो गए, even though they are immobile, they are immobile charges. अब कई लोगों के मन में आ रहा होगा सर ये लोग भी तो मारा काटी करके खत्म कर सकते हैं। भैया मारा काटी करके खत्म तब होता है जब कहीं वो चल पाए, जब चल ही नहीं पा रहे। भैया पॉजिटिव वाले अपने इधर में बंधे हुए, नेगेटिव वाले अपने इधर में बंधे हुए, वो कहाँ जाएंगे? मतलब वो तो लड़ भिड़ रहे हैं और उन्होंने जो मोबा-, मोबाइल चार्ज था उसको क्या कर दिया, खत्म कर दिया और डिप्लीशन लेयर यहां पर तैयार कर दी। अब इस डिप्लीशन लेयर में क्या होगा कि भैया एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होगा जो इधर से इधर होगा। यहां पर क्या होगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड तैयार हो गया। अब इस इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण देखो, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड आता है तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल साथ में ही होता है। मैंने थोड़ी देर पहले कॉन्सेप्ट रिकॉल करवाया था, मतलब एक छोटी सी चीज है जो आपको ध्यान रखनी है अभी के लिए। ओके, तो यहां पर हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि एक बैटरी जैसा एक सिस्टम तैयार हो गया, जो एक्चुअल में बैटरी नहीं लगाई है, it is a battery like structure. अब ध्यान से सुनना, यहां पर पूरी जो कहानी चल रही है वो सब की सब किसके कारण है? स्टार्टिंग वाली कहानी डिफ्यूजन के कारण। पहले पूरा लिख चुका हूं मैं यहां पर, देखिए किधर गए ये सब डिफ्यूजन डिफ्यूजन डिफ्यूजन। अब फिर क्या हुआ, अब फिर ऐसा हुआ कि भैया देखो, अब यहां पर ये जो रीजन तैयार हो रहा है इसके कारण एक इलेक्ट्रिक फील्ड तैयार हो गया। मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। अब ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड तैयार हुआ है, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, उससे पहले हम लोग इस डिप्लीशन लेयर की थिकनेस के बारे में थोड़ी सी बात कर लेता हूं मैं। वो ये है कि भैया इसकी जो थिकनेस होती है, कई बार इस पे भी छोटा मोटा पॉइंट यदि बनाना चाहे एग्जामिनर क्वेश्चन तो पूछना सकता है। The thickness of depletion layer is of order of is of order of one by ten of micrometer. Micrometer का दसवां हिस्सा, इतनी इसकी क्या होती है, थिकनेस होती है। अच्छा, अब और क्या हो रहा है जिसको हम लोगों को यहां पर समझना है, वो ये पॉइंट है। भाई देखो ये इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर जनरेट हुआ है, इसके बारे में हम लोगों को थोड़ी सी चर्चा करनी है। वो क्या है, चर्चा कुछ इस प्रकार से है कि मान के चलो ये ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड है, देखो ये ऐसा इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होता है। मैं क्या बोल रहा हूं, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होता है। यदि इसके अंदर में, इसके अंदर में यदि मैंने किसी पॉजिटिव चार्ज को रखा, प्लस क्यू को रखा, तो इस पर इस डायरेक्शन में ही फोर्स लगता है जो होता है F बराबर क्यू ई। और यदि यहां पर एक नेगेटिव क्यू चार्ज को रखा तो इस पर फोर्स लगेगा इधर में, और इसका भी मैग्नीट्यूड उतना ही, यदि क्यू चार्ज का मैग्नीट्यूड है। देखो डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है, माइनस पर उल्टी लगी, प्लस पर उसी डायरेक्शन में लगती है। ध्यान से सुनना मैंने क्या बोला, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो पॉजिटिव चार्जेस से नेगेटिव चार्जेस की तरफ होता है, ये ऐसी डायरेक्शन है। मतलब यहां पर मैंने क्लियरली बता दिया, देखो this is the direction of electric field, हरे कलर में डाला हुआ है, मैंने बोला बिल्कुल सही है। अब यहां पर मैंने क्या बोला कि यदि इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर में मैं बात करता हूं किसी पॉजिटिव चार्ज के बारे में, तो उस पर इसी डायरेक्शन में, मतलब जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में क्या लगता है, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है। और यदि कोई नेगेटिव चार्ज है तो उस पर उसकी अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगता है। सो सर इस कहानी, ये जो आप पॉइंट यहां पर डिस्कस करवा रहे हो उसका लेना देना क्या है यहां पर, तो लेना देना ये है भैया कि देखो जब आपने ये PN junction बना रहे थे तो एक बात बताओ, क्या आप इतने परफेक्ट हैं कि यहां पर कोई इलेक्ट्रॉन नहीं बचा होगा? ऐसा है क्या? बिल्कुल नहीं है। क्या आप इतने परफेक्ट हो कि यहां पर कोई होल नहीं बचा होगा? नहीं, ऐसा भी नहीं है। मतलब इसके अंदर में थोड़े बहुत इलेक्ट्रॉन्स यहां पर अभी प्रेजेंट हैं।
और यहां पर आपके होल्स भी प्रेजेंट हैं। इलेक्ट्रॉन होल्स दोनों साइड में रहेंगे, क्योंकि देखो हमने कहानी की शुरुआत कैसे करी थी याद कीजिए, मैंने बोला ना स्टार्टिंग एक्चुअल प्रोसेस क्या है, एक सिलिकॉन का सबस्ट्रेट था, उसके अंदर में उसको पी बनाया और फिर हम लोगों ने ट्राई, ये पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज ऐड करके ऐसा किया था, बराबर है। लेकिन जैसे ही ये जंक्शन बना तो सबसे पहले होल्स और इलेक्ट्रॉन्स भागे यहां पर और ये डिप्लीशन रीजन तैयार कर दिया। लेकिन डिप्लीशन रीजन तैयार करने के बावजूद भी कुछ इलेक्ट्रॉन्स ये साइड में रह जाएंगे और कुछ होल्स भी इस साइड में रह जाएंगे। तो मैं होल्स के साइड में इसको नीला भी कर देता हूं, इलेक्ट्रॉन्स के साइड में इसको नीला भी कर देता हूं, जिससे आपको समझ में आए कि ये भी चीज यहां पर एग्जिस्ट कर रही है। अब, अब क्या होगा कि भैया जैसे ये इलेक्ट्रिक फील्ड तैयार हुआ तो अब कॉमन सेंस से सोचिए, अब यहां पर कॉमन सेंस से जरा सोचिए कि इलेक्ट्रॉन जो है और होल्स जो है वो क्या वापस से मूव करेंगे या नहीं करेंगे। तो मैंने बोला बिल्कुल सही बात है भैया, ये मूव तो करने वाले हैं। वो कैसे मूव करेंगे, कैसे मूव करेंगे, तो मैंने अभी आपको दिखाया था डायरेक्शन में। देखो नेगेटिव वाला जो है फील्ड के अपोजिट, तो यहां पर क्या होगा कि देखो ये जो है, ये जो इलेक्ट्रॉन है इसकी यदि मैं बात करूं so it will start moving in this direction, और यहां पर जो ये होल है this will start moving in this direction. क्यों? इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इस तरफ है। बात ध्यान सुनना, मैंने क्या बोला, ये जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट और ये जो होल है वो इसके अपोजिट में मूव करना स्टार्ट करेगा, और इसे बोला जाता है टेक्निकली ड्रिफ्ट। इसे क्या बोला जाता है? टेक्निकली ड्रिफ्ट वर्ड यूज किया जाता है। तो मैं बोलूंगा क्या, due to electric field, due to, ये कहानी क्यों हो रही है? देखो पहली वाली कहानी अपने आप चालू हुई थी, हुई थी कि नहीं हुई थी? पहले वाली अपने आप चालू हुई थी क्योंकि भैया गुड़ है, मधुमक्खियां हैं, अट्रैक्ट होना चालू हो गया। अब यहां पर क्या हो गया, वो बीच में डिप्लीशन लेयर बन गया, एक वॉल जैसा स्ट्रक्चर तैयार हो गया जो इसको इधर उधर नहीं जाने दे रहा था। लेकिन कहानी को आगे पढ़ते तो हैं, due to electric field, due to electric field electrons from P side, electron from P side starts drifting, starts drifting to N side and, and holes from N side starts drifting, starts drifting towards कौन सी साइड? P side. देखो डायग्राम को फिर से देखो, सही बनाया, यही बोल रहा हूं मैं, यहां पर भी जो लिखा है वो यहां पर डायग्रामेटिकली दिखाया है मैंने, बिल्कुल सही बात है। सो इसके कारण क्या होता है कि देखो फिर से वही कहानी यहां पर रिपीट हो गई। कौन सी कहानी की सर मैं बात कर रहा हूं? तो देखो इलेक्ट्रॉन यहां पर इलेक्ट्रॉन यहां पर क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन यहां पर ड्रिफ्ट कर रहे हैं और होल्स भी यहां पर ड्रिफ्ट कर रहे हैं, बराबर है। मतलब फिर से वही कहानी किधर गई, चार्जेज चलने लगे, कहानी वही है, चार्जेज चलने लगे, मींस यहां पर ड्रिफ्ट करंट फ्लो होने लगेगा, drift current starts flowing, drift current starts flowing, drift current starts flowing. बात समझ में आ रही है? अब फिर से इसमें थोड़ा सा और घुसते हैं अंदर में। एक बात बताओ, पहले कौन सी प्रोसेस चालू हुई, ड्रिफ्ट वाली या डिफ्यूजन वाली? पहले कौन सी प्रोसेस चालू हुई होगी? तो डिफ्यूजन वाली। तो हम लोग बोलेंगे कि भैया initially diffusion current is more, initially diffusion current is more and drift current तो जीरो से स्टार्ट हुआ है, तो हम लोग बोल सकते हैं लेस है, drift current is zero. But, but लेकिन किंतु परंतु ग्रेजुअली धीरे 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 क्या होने लगेगा, gradually drift current starts increasing, drift current starts increasing. धीरे धीरे क्या होने लगा भैया, ड्रिफ्ट करंट क्या होने लगा, इंक्रीज होने लगा। अच्छा, जो दोनों की जो डायरेक्शन होगी ड्रिफ्ट करंट की और डिफ्यूजन करंट की, वो क्या होगी, अपोजिट होगी। क्यों अपोजिट होगी, आपको क्लियर आइडिया हो गया होगा। डायग्राम देखो, एक ही बार डायग्राम बनाया लेकिन उसी में बहुत सारी चीजें हैं, क्योंकि पहले होल्स इधर से इधर जा रहे थे, इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आ रहे थे, बराबर है। तो जो भी डिफ्यूजन करंट आया होगा इधर से होल्स के कारण, इधर से इलेक्ट्रॉन्स के कारण हुआ। और जब ये इलेक्ट्रिक फील्ड तैयार हो गया तो उल्टी कहानी बह रही है, इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आ रहे हैं और होल्स इधर से इधर आ रहे हैं। क्योंकि देखो ऐसा तो है नहीं भैया ये होल है ये इलेक्ट्रॉन है और इन दोनों ने एकदम कट टू कट टारगेट मार के रिकॉम्बिनेशन हो गया होगा, नहीं हुआ होगा ना, हो गया होगा ना, साइड से निकल गया, जस्ट मिस हो सकता है। तो वही कहानी को, हालांकि इसको ये मैं बस आपको समझाने के पर्पज से बता रहा हूं। अच्छा, तो कहानी ये हो गई, gradually drift current starts increasing. We know that, we know that, अब क्यों जानते हैं कि भैया drift current, drift current and diffusion current, दोनों करंट क्या है, diffusion current are in opposite direction, are in opposite direction, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है। अच्छा एक बात बताओ, यदि अपोजिट डायरेक्शन में तो ये एक दोनों, दोनों एक दूसरे को सहन करेंगे क्या? आप सोचिए ना, आप एक कॉमन सेंस से सोचिए, कुछ पानी इधर से इधर आ रहा है, कुछ पानी इधर से इधर आ रहा है, तो वो दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, कैंसिल आउट करेंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे? मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। तो afterward a situation will be created, afterward मतलब कुछ देर के बाद में एक ऐसी सिचुएशन बन जाएगी, एक सिचुएशन बन जाएगी जहां पर क्या हो जाएगा कि भैया diffusion current will be equals to drift current.
जब ये सिचुएशन बन जाएगी तो इसका मतलब होगा therefore no net current flow. इसका मतलब क्या होगा, no net current flow across junction. Junction के अक्रॉस कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, जंक्शन के अक्रॉस कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा। लेकिन जंक्शन के अक्रॉस भले ही कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है, लेकिन ये इलेक्ट्रिक फील्ड बना हुआ है वो तो अभी भी ऐसे ही है ना, यस और नो। इसका मतलब इस नेगेटिव और इन पॉजिटिव के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो तो एज इट इज है, यस और नो। मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। सो ये जो पोटेंशियल डेवलप हुआ है, ये जो पोटेंशियल डेवलप हुआ है, पोटेंशियल डेवलप, इसे नाम देते हैं बैरियर पोटेंशियल। इसे क्या नाम देते हैं, बैरियर पोटेंशियल। जो क्या करता है बेसिकली, इसी ने तो ये पूरी कहानी रची थी कि भैया ड्रिफ्ट करंट को लेके आया और डिफ्यूजन करंट को रोका था। मतलब हम लोग बोल सकते हैं ये जो बैरियर पोटेंशियल है stops further diffusion of, further diffusion of charge carriers. अब कई लोग बोल रहे होंगे सर इसको तो आपने पहले लाना चाहिए था, इसको लास्ट में क्यों लेके आए? तो भैया उसका रीजन यही है कि, अ, कुछ चीजें बाद में ही बताने लायक होती हैं। हालाँकि इसको पहले बोलना चाहिए था, आपके मन में भी यही आया होगा कि सर इसको तो पहले बनाना चाहिए था, बाद में क्यों बता रहे हैं। आई नो दैट, बट क्या है ना, सीक्वेंस ऐसा ही है। मतलब हो क्या रहा है कि भैया देखो जो डिफ्यूजन चालू हुआ था, देखो स्टार्टिंग से फिर से हम लोग एक बार फटाफट से पांच मिनट के अंदर में रिकॉल करते हैं, दो मिनट के अंदर में। हमने पी टाइप सबसे, सबसे पहले प्योर वाला लिया, हमने उसको पी साइड पी टाइप बना दिया, उसके अंदर में पेंटावेलेंट इंप्योरिटी डाली, एन साइड बन गया, एक बीच में एक जंक्शन जैसा माहौल तैयार होने लगा, होल्स इलेक्ट्रॉन सब कुछ है यहाँ पर। अब ये क्या करेंगे कि भैया पी साइड में होल्स ज्यादा है, एन साइड में इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, they will start diffusing towards the junction, एक दूसरे की तरफ, अ, डिफ्यूज होना स्टार्ट कर देंगे, चार्जेज चलने लगे, मतलब यहां पर एक डिफ्यूजन करंट आ गया। अब जहां पर जंक्शन बन रहा है, जहां पर मतलब क्या होगा कि भैया पहले ये इलेक्ट्रॉन वाले इकट्ठे, अ, एक साइड से, क्योंकि एक साइड से डिफ्यूजन, अ, आप एक साइड से वेफरिंग प्रोसेस चालू करोगे, ऐसा तो नहीं सीधा बीच में जाके डाल दोगे, नहीं, ऐसा नहीं होता है, ये एक साइड से चालू होती है। तो एक साइड एन टाइप बन गया, एक साइड पी टाइप बन गया। अब वो हम लोगों को क्वांटिटी मालूम होती है जो भैया यहाँ पर प्रोसेस हो रही है, उससे आपको कोई मतलब नहीं है। लेकिन कहानी तो यही है ना कि जब ये प्रोसेस चालू हो चुकी है तो बीच में जब जहां पर, जहां पर दोनों का जो ज्वाइनिंग पॉइंट है उस जगह पर होल्स आ रहे हैं, पी साइड से इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, एन साइड से, ये जुड़े, ये होल्स और इलेक्ट्रॉन रिकम्बाइन हुए और उस प-, बीच वाले रीजन को क्या कर दिया, चार्ज फ्री कर दिया। और कौन से चार्जेस से फ्री करा है, वो चार्जेस जो मोबाइल हैं। लेकिन जब ये होल और इलेक्ट्रॉन जब बाहर निकले तो अपने पीछे क्या कर रहे हैं, उल्टे चार्ज वाला इमोबाइल आयन छोड़ रहे हैं, मतलब होल छोड़ रहा है नेगेटिवली इमोबाइल आयन और इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा है पीछे पॉजिटिव इमोबाइल आयन, जो कि मूव नहीं कर पा रहे हैं। जब ये जो तैयार हो गया बीच में जो, अ, स्पेस रीजन बोलते हैं हम लोग इसको, सो इस रीजन में पॉजिटिव इमोबाइल आयन और नेगेटिव इमोबाइल आयन के कारण क्या हुआ, एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो गया। ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करता है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करता है कि भैया ये इलेक्ट्रिक फील्ड पी साइड से इलेक्ट्रॉनों को खींचता है, उनको फोर्स प्रोवाइड करता है, और एन साइड से होल्स को फोर्स प्रोवाइड करता है, जिससे ये उल्टी दिशा में चलने लगते हैं और इनके चलने के कारण यहां पर ड्रिफ्ट करंट प्रोड्यूस होता है। शुरुआत में क्या होता है, डिफ्यूजन करंट ज्यादा होता है, ड्रिफ्ट करंट तो ना के बराबर होता है। धीरे धीरे डिफ्यूजन करंट डिक्रीज होता है, धीरे धीरे ड्रिफ्ट करंट इंक्रीज होता है। लेकिन ये जो प्रोसेस है ये किसने लाई, उस इलेक्ट्रिक फील्ड ने लाई। उस इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण वहां पर एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप हुआ है, जिसे पोटेंशियल, अ, बैरियर पोटेंशियल बोला जाता है, जिसको हम लोगों ने डायग्राम में ये उल्टी बैटरी से दिखाया है। यहां तक की कहानी समझ में आई? तो भैया ये तो था आपका PN junction. अब इसको जब हम लोग मिला लेंगे, इसको जब हम लोग एज अ डिवाइस यूज करेंगे तो उसे बोला जाएगा PN junction diode. उसे क्या बोला जाएगा, PN junction diode बोला जाएगा, जिसका सिंबॉलिकल रिप्रेजेंटेशन इस प्रकार से होता है। ये होती है पी साइड, ये होती है एन साइड। इसे आप बोल सकते हो एनोड, इसे बोल सकते हो कैथोड, या इसे पॉजिटिव टर्मिनल, या इसे आप लोग नेगेटिव टर्मिनल, इस प्रकार से हम लोग बोल सकते हैं। बात समझ में आ रही है? अब जब इसका हम लोग, जब इसको हम लोग बैटरी से लगाएंगे तो हमारे काम की चीज बनेगी। और यहां हम लोग फिर एक वर्ड यूज करेंगे जिसे बोलेंगे Biasing. इसे हम लोग क्या बोलेंगे, Biasing. अब ये Biasing क्या होती है भैया, ये, ये मान सिंह नहीं है, पान सिंह नहीं है, Biasing है, ठीक है। कई लोग बोलेंगे भाई सिंह है, अरे भाई सिंह नहीं है भैया, बा-, Biasing, जो बोलना है यार बोल लो आप कुल मिला के। अच्छा, Biasing क्या है? सो Biasing का मतलब होता है application of, application of external DC source, external DC source to the device. जो हम लोग किसी डिवाइस से बैटरी को कनेक्ट करते हैं तो उसे बोला जाता है Biasing. उसे क्या बोला जाता है, Biasing. अब Biasing यहां पर होती है दो टाइप की। कितने टाइप की होती है? दो टाइप की। कौन कौन सी होती है? तो एक होती है फॉरवर्ड Biasing, एक होती है रिवर्स Biasing. तो आप देखो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, एक डायोड बनाया, ये तो है डायोड, ये पी साइड हो गई, ये एन साइड हो गई। एक हमने ले ली बैटरी, ठीक है, ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव टर्मिनल। एक्चुअल में ये है हायर पोटेंशियल साइड, ये है लोअर पोटेंशियल साइड, ये एक्चुअल है, लेकिन हम लोग पॉजिटिव नेगेटिव से समझेंगे। अच्छा, अब इसके तरह तरह के कॉम्बिनेशन आप बनाने की कोशिश करो तो आप पाओगे कि भैया इससे ज्यादा कॉम्बिनेशन पॉसिबल नहीं है। कौ-, किससे ज्यादा? एक तो कॉम्बिनेशन मैंने आपको यहां पर दिखाया और एक कॉम्बिनेशन मैंने आपको यहां पर दिखाया, ये दो ही कॉम्बिनेशन पॉसिबल है भैया। देख लीजिए आप, इसके अलावा कुछ आपके दिमाग में आ रहा हो तो बता दीजिए, मेरे दिमाग में तो यही दो चीजें आती हैं। यस, अच्छा, तो इससे सर क्या बताना चाहते हैं? तो इससे हम लोग बताना चाहते हैं कि जब बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को पी से कनेक्ट करते हैं, बैटरी के नेगेटिव या लोअर पोटेंशियल साइड को एन से कनेक्ट करते हैं, तो इसे बोला जाता है फॉरवर्ड Biasing. इसे क्या बोला जाता है? फॉरवर्ड Biasing बोला जाता है। जब बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को एन साइड से और नेगेटिव टर्मिनल को पी साइड से जब हम लोग कनेक्ट करते हैं, चाहे तो लोअर पोटेंशियल और हायर पोटेंशियल भी लिख लीजिए, इससे कनेक्ट करते हैं तो इसे बोला जाता है रिवर्स Biasing. इसे क्या बोला जाता है? रिवर्स Biasing। मतलब कुल मिला के बैटरी उल्टी लगा दी, पी से पी, पॉजिटिव से पी तो फॉरवर्ड बायस, और पी से एन तो रिवर्स बायस। ये आपके पास में दो तरह की Biasing होती है। अब इस पे क्या होता है ना, इस पे कई बार है ना सवाल बनता है। अब कई लोग बोलेंगे सर इस पे काहे का क्या सवाल बना देंगे इस पे, तो भैया मैं आपके सामने सवाल भी लिख देता हूं। ये एक diode है, मैंने बोला ये है फाइव वोल्ट, ये है टू वोल्ट। आपको बताना है फॉरवर्ड बायस है कि रिवर्स बायस है, ठीक है। ये है यहां पर टू वोल्ट, ये है यहां पर फाइव वोल्ट। एग्जाम्पल है और कुछ भी नहीं है। ये है यहां पर माइनस थ्री वोल्ट, ये है यहां पर माइनस टू वोल्ट। यहां पर मैंने लगाया है माइनस टू वोल्ट, यहां पर मैंने लगाया है माइनस थ्री वोल्ट। ये है मेरे पास में यहां पर पांच वोल्ट, ये है यहां पर जीरो वोल्ट, यहां पर है जीरो वोल्ट, यहां पर है फाइव वोल्ट। पहले मैं क्वेश्चंस बना देता हूं, उसके बाद में मैं एक्सप्लेनेशन चालू करूंगा। यहां पर है टू वोल्ट, यहां पर है माइनस टू वोल्ट, और लास्ट में एक और एग्जाम्पल माइनस टू वोल्ट और प्लस का टू वोल्ट। आठ एग्जाम्पल मैंने लगे हाथों साथ में बोर्ड पे लिख दिए। अब आपका काम है आइडेंटिफाई करना और बताना, ठीक है। अब diode को देख के आपको पहचानते आना चाहिए भैया कौन सा फॉरवर्ड बायस है, कौन सा रिवर्स बायस है। इस पे क्वेश्चन बनता है बहुत बार। तो भैया देखो, ये हायर पोटेंशियल, ये लोअर पोटेंशियल, हायर पोटेंशियल, ये पी से कनेक्ट हुआ, ये एन से कनेक्ट हुआ, इसका मतलब ये है फॉरवर्ड बायस। खत्म, इतना ही सवाल है। ओहो सर आसान लग रहा है ये तो। अच्छा चलो अगले पे करते हैं। ये दो पे, ये पांच पे। ध्यान दीजिए पॉजिटिव नेगेटिव के लफड़े में नहीं पड़ना है। ये है आपका लोअर पोटेंशियल, ये है आपका हायर पोटेंशियल, ये है आपका पी, ये है आपका एन। बोलो पी साइड पे कम है, मतलब ये हो गया रिवर्स Biasing या रिवर्स बायस कंडीशन। चलो अगले वाले, अगले वाले पे हम लोग बाद में करेंगे। अब यहां पर आते हैं सीधा नीचे, तो यहां पर देखो ये है लोअर, ये है हायर। भैया दो प्लस दो माइनस दो सिंपल जानता हूं मैं, ये है पी, ये है एन, तो ये आएगा रिवर्स बायस। ये वाला आप लोगों ने निकाल लिया होगा फॉरवर्ड बायस। अब तो ये तो सीधा है, पॉजिटिव और नेगेटिव उल्टा है, ये तो सीधा सीधा दो तो सीधे खत्म हो गए। अच्छा और आगे वाले पे हम लोग चर्चा करते हैं। ये दो सवाल देखो, ये ज्यादा है, ये कम है, मतलब ये है फॉरवर्ड बायस, क्योंकि ये पी साइड, ये एन साइड, ये पी साइड, ये एन साइड, ये लोअर पोटेंशियल, ये है हायर पोटेंशियल, मतलब ये है रिवर्स बायस। क्लियर है? अच्छा अब गड़बड़ी हुई होगी बस आप लोगों की यहां पर। अब जरा ध्यान से सुनना, कौन सा फॉरवर्ड है कौन सा रिवर्स है, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, ऐसे नंबर लाइन बनाते हैं। हमेशा ध्यान रखना, ये है zero, minus one, minus two और माइनस थ्री, ठीक है। किसी भी नंबर लाइन पर जो राइट साइड का नंबर होता है वो हायर वैल्यू होती है। क्या बोला मैंने, नंबर लाइन पर राइट साइड की वैल्यू हायर वैल्यू होती है। तो अब आप आके देखिए क्या हो गया, ये है हायर पोटेंशियल, ये है लोअर पोटेंशियल, ये है पी साइड, ये है एन साइड। क्लियर है? तो ये हायर इधर हो गया, मतलब ये वाला आएगा रिवर्स बायस में। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? फटाफट देखो। अच्छा, और मैं क्या कह रहा था यहां पर, और जरा देखो, minus two, minus three, right side minus two है, मतलब ये हो गया हायर पोटेंशियल, ये हो गया लोअर पोटेंशियल, ये हो गया पी, ये हो गया एन, मतलब आप इसे लिखोगे फॉरवर्ड बायस। आठ एग्जाम्पल मैंने यहां पर आप लोगों को करवा दिए हैं और मैंने सिर्फ और सिर्फ आपको PN junction, PN junction सिर्फ सिखाया इतनी देर के अंदर में। मैं उम्मीद करता हूं कि भैया जितना मैंने सिखाया है आप यदि अपनी, अब देखो इसके बाद आपको करना क्या होता है, आपको करना यह है, आप आपको अपनी बुकलेट जाकर के जरूर देखनी है, जितना थियरी उसमें लिखा है उसको एक बार अच्छे से पढ़ना है, समझना है। मैं जानता हूं, देखो इस पे यदि क्वेश्चन आया ना, तो ये जो आठ क्वेश्चन मैंने बनाए ना, इसके अलावा और कोई क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में भी नहीं होगा, या होगा तो चलो मैं ही बना देता हूं, दो क्वेश्चन और बन जाएंगे इस पे। कौन कौन से बनेंगे देखो इधर मैं बना देता हूं। लो भाई माइनस टू वोल्ट, ये जीरो वोल्ट, एक क्वेश्चन ये बना दोगे आप लोग। सॉरी सॉरी, कई लोग बोलेंगे सर सॉरी क्यों बोल रहे हो, है ना, कई लोगों को तो पता भी नहीं लगा होगा, हालांकि जिनका, जो लोग थोड़े से पढ़े लिखे हैं उनको पता लग गया होगा। और तो कहीं गलती नहीं करी ना ऐसी। हाँ भैया, मैंने बोला ये है जीरो वोल्ट, ये है माइनस टू वोल्ट, ये और एक एग्जाम्पल, दो एग्जाम्पल और बन गए, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं है। बताओ, आइडेंटिफाई करो, ये क्या आएगा रिवर्स बायस, ये आएगा फॉरवर्ड बायस, ठीक है। दो एग्जाम्पल कैसे, माइनस टू, देखो माइनस टू इधर है, मतलब lower side, lower potential, higher potential, lower को पी से, हायर को एन से, मतलब रिवर्स बायस। यहां पर देखो ये है हायर, ये है लोअर, क्योंकि माइनस टू लेफ्ट साइड में, मतलब ये लो साइड हो गई, और जीरो राइट साइड में, मतलब वो हायर साइड हो गई, तो ये फॉरवर्ड बायस कनेक्शन हो गया। इससे ज्यादा और सवाल नहीं है। अब इसमें क्या है, जब आपको एग्जाम में सवाल आएगा तो डेटा बदलेगा, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं बदलेगा। आपको करना क्या है, मैंने क्या बताया, जो लेक्चर सुना है आपने इसको दो बार तीन बार सुनना पड़ेगा भैया कम से कम, क्योंकि फ्लो भले ही मैंने कितना भी स्लो करने, पता नहीं आज का लेक्चर स्लो था या फास्ट था, क्योंकि मुझे तो ऐसा लगा यार समय फटाफट खत्म हो गया, मतलब सिर्फ PN junction पढ़ा है, जबकि मैंने आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ यार PN junction ही मैं पौने घंटा पढ़ा रहा हूँ। बहुत टाइम, मतलब एक घंटे के अंदर मैं तो PN junction, PN junction diode, forward bias, reverse bias, PN junction diode के कैरेक्टरिस्टिक्स तक मैं खत्म कर देता हूँ। उसके बाद में तो मैं रेक्टिफायर भी चालू कर देता हूँ, पर पता नहीं आज समय जल्दी निकल गया या घड़ी फास्ट चल रही है कि क्या हो रहा है, but yes time is over for the day. So आज हमें यहीं पर रुकना पड़ेगा। मुलाकात फिर करेंगे, जरूर करेंगे, लेकिन आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए धन्यवाद।